गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अमित फिर से आपके अपने चैनल website Maker King में स्वागत करता हूँ। बने रहिए चैनल पे। इस वीडियो में मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि कैसे आप जो है ब्लॉग की पोस्ट को, मतलब ये जो हमारी ब्लॉग है, ठीक है, इस ब्लॉग की पोस्ट को कैसे आप PHP की वेबसाइट में इंपोर्ट करोगे। कहने का मेरा मतलब है कि आपकी जो रूट डायरेक्टरी है, जहाँ पे जहाँ पे ये देखिए, ये जो है हमारी PHP की वेबसाइट है, ठीक है, PHP की वेबसाइट है और PHP की वेबसाइट हो या HTML की वेबसाइट हो, जो भी आपकी वेबसाइट हो, तो हमारा टारगेट ये है कि ये कई बार इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ भी देते हैं और अब आजकल ये बहुत ज़्यादा चल रहा है कि जो है हमारी पे हमारी जो है वेबसाइट जो है वो PHP में है या HTML में है, लेकिन हम चाहते हैं कि वर्डप्रेस की ब्लॉग के फीचर्स हम ले सकें। जैसे ये जो ब्लॉग है इनको जो है हम अपने PHP website में, ठीक है, कैसे डिस्प्ले करा सकते हैं, ठीक है, या कैसे हम अपने अपने इस इस ब्लॉग को HTML की वेबसाइट में डिस्प्ले करा सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि अभी देख रहे हैं ये हमारी PHP की वेबसाइट है। कुछ कुछ भाग जैसे कि ये देखिए, ये अबाउट अस जाएंगे तो ये HTML की वेबसाइट है, मतलब HTML है। लेकिन जब आप मतलब इसके होम पे होम पे रहेंगे तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये देखिए, ये ये जो है आपकी होम वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक ब्लॉग दिख रहा होगा, जैसे ही आप इस पे ब्लॉग पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो ब्लॉग पे क्लिक करोगे तो ये ब्लॉग की जो है PHP की वेबसाइट है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो है आपको शो दिख, मतलब पोस्टे पोस्टे ये आपको दिख रहे हैं, ठीक है। ये जो भी पोस्टे हैं, मतलब ये पोस्टे आपको दिख रहे हैं। यदि देखिए A one two three four four है, यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर। यदि आप यहाँ से जैसे इसको डिलीट करेंगे सुमन को, सुमन की पोस्ट जो है, तो आप यहाँ पे रिलोड करोगे, ठीक है, तो ये सुमन भी यहाँ से हट जाएगा। देखिए हट गया ना सुमन का, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि कैसे जो है आप अपने HTML की वेबसाइट में या PHP की वेबसाइट में अपना ब्लॉग कैसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए वर्डप्रेस जो है आपको एक छोटा सा प्री लाइब्रेरी देता है, जिसका यूज करके आप जो है अपने वर्डप्रेस के ब्लॉग को किसी भी PHP website में दिखा सकते हैं, ठीक है। या ये कर सकते हैं कि अपने वर्डप्रेस ब्लॉग को किसी भी PHP website में या HTML website में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आ, मैंने यहाँ पे ब्लॉग किया है। लेकिन एक बात याद रहे, PHP में आपका कोड रन होगा, HTML में कोड रन नहीं होगा। जैसे कि अभी आपको मैं थोड़ी देर पहले दिखाया था, जैसे ये देखिए ये ब्लॉग है, ठीक है, ये, ये मतलब ये मैं चला गया अबाउट अस, अबाउट अस हमारे HTML है, तो इस HTML में मैं वर्डप्रेस की पोस्ट को नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन यही, हाँ, लेकिन यही जो है आपका PHP का पेज बना दोगे तो इसमें आप इजीली जो है वर्डप्रेस के ब्लॉग को अपने वेबसाइट में दिखा सकते हैं। जैसे कि ये देखिए, यहाँ पे मैं ब्लॉग पे क्लिक किया तो आप यहाँ देखिए ये यूआरएल बदल गया, एचटीएमएल से ब्लॉग PHP हो गया। यहाँ पे आप जो है अपने वर्डप्रेस को के ब्लॉग को दिखा रहे हैं, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे। हमारा टारगेट ये है कि अपने इस ब्लॉग को PHP के वेबसाइट में कैसे दिखाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना होता है, इसके लिए जो आपकी रूट डायरेक्टरी होती है, जहाँ पे ये आपने PHP रखा हुआ है, यहाँ जहाँ पे जहाँ पे ये आपने PHP URL सेट नहीं हुआ है इसलिए नॉट फाउंड आ रहा है, ठीक है। तो ये जो हमारी जहाँ पे ये ये वेबसाइट रखी गई है उसी वेबसाइट में जो है, ठीक है, आपको एक ब्लॉग नाम का फोल्डर बनाना होगा। उस ब्लॉग नाम के फोल्डर में जो है आपको अपना जो है वर्डप्रेस को रखना होगा, ठीक है। तो कैसे रखते हैं, ठीक है, आइए मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो रखने से रखने से पहले जो है आप देखिए, जैसे मैं गया, ये यहाँ पे जो हमारा ये जहाँ रूट है, मतलब सारी जहाँ रूट है वहाँ पे हम चलते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो मैं यहाँ पे गया, यहाँ पे जाने के बाद जो है हमारी सॉफ्टवेयर में जो है ये मैं इंस्टॉल कर रखा हूँ अपना जैम फोल्डर को। तो आप जैम फोल्डर को ओके ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एच टी डॉक्स दिखेगा, जहाँ पे अपनी फाइलें रखते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो है अपनी फाइलें बनाते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक अमित नाम का फोल्डर बनाया है, एक अमित डब्ल्यू पी का फोल्डर बनाया है, ठीक है। तो आप यहाँ देख रहे होंगे तो ये जो मेरा मेरा काम चल रहा है, मतलब हमारी रूट यूआरएल क्या हुई, अमित डब्ल्यू पी हुआ, ठीक है। आप लोग जहाँ नहीं समझ में आएगा हमें कमेंट कर कर दीजिएगा, ठीक है। मैं और मतलब इसको जो है और डिटेल में आप लोग समझाने की कोशिश करूंगा, लेकिन जहां तक मेरे को लग रहा है आप लोग को समझ में आ, आ गया होगा। जो भी हमारे फ्रेशर बंदे हैं उनको भी अच्छे समझ में आ गया। तो आपको पता है एच टी डॉक्स के अंदर अपना फोल्डर बनाते हैं, तो मैंने यहाँ पे जाके दो मतलब अपना जितनी चाहे उतना फोल्डर बना सकते हैं। तो मैंने इस इस फंक्शनलिटी को, मतलब अपने वर्डप्रेस की ब्लॉग को, अपने वर्डप्रेस की ब्लॉग को जो है हम PHP के वेबसाइट में डिस्प्ले कराने के लिए इसकी रूट, मतलब इस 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 सारे इस फोल्डर को, मतलब अपने वर्डप्रेस के फोल्डर को मैंने जो है उस PHP के वेबसाइट के रूट डायरेक्टरी में रखा है। तो ठीक है, तो ये हमारी जो है क्या है, ये हमारी रूट डायरेक्टरी हो गई, ठीक है, ये हमारी रूट डायरेक्टरी हो गई। और रूट डायरेक्टरी के अंदर, मतलब जैसे कि हमारी एच टी डॉक्स के अंदर हम अपना फोल्डर बनाते हैं, इस फोल्डर के अंदर जो है हमारी जो है PHP website है, तो ये हमारी रूट डायरेक्टरी हो गई। जब आप सी पैनल पे जाओगे तो रूट डायरेक्टरी होती है। रूट डायरेक्टरी वहां पे जहां पे आपकी एचटीएमएल रन करती है, जहां से आपकी वेबसाइट ऑपरेट होती है, जहां से आप अपने वेबसाइट के कोड को रखते हो, वो हमारी होती है रूट डायरेक्टरी। रूट डायरेक्टरी बोले तो आसान भाषा में यही बोल सकते हैं कि जहां पे आप अपनी वेबसाइट को रन कर रहे हो, जहां पे आप कोड रख रहे हो, वो होती है रूट डायरेक्टरी। तो हमारे इस हिसाब से, लोकल होस्ट के हिसाब से हमारी रूट डायरेक्टरी जो है PHP वेबसाइट है, ये हमारी रूट डायरेक्टरी। क्यों PHP वेबसाइट हमारी रूट डायरेक्टरी है? क्योंकि आप देखेंगे ये लोकल होस्ट हो गया, लोकल होस्ट के अंदर ये अमित अमित डब्ल्यू पी, मैं जूम करता हूं, देखिए अमित अमित डब्ल्यू पी ये हमारा फोल्डर हो गया। इस अमित डब्ल्यू पी फोल्डर के अंदर जो है एक और फोल्डर है हमारी, ठीक है, वो उस फोल्डर का नाम है PHP website. PHP website ये जो हमारा एक और फोल्डर है। इस PHP website के अंदर जो है हमारी इस ये जो आपको डिस्प्ले हो रहा है वेबसाइट, इसका जो है कोड रखा गया है, ठीक है। तो आइए यहाँ पे, तो हमारी ये देखिए अमित अमित डब्ल्यू पी के अंदर, अमित डब्ल्यू पी के अंदर, ठीक है, ये जो हमारी PHP website नाम की फोल्डर है, इसके अंदर जो है हमने ये कोड कोड रखा हुआ है, एचटीएमएल रखा हुआ है, ठीक है। ये एचटीएमएल, इस एचटीएमएल का टेम्पलेट रखा हुआ है या इस, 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 इस वेबसाइट का कोड रखा गया है, ठीक है। यदि मेरे को किसी भी चीज में काम करना है, जैसे सर्विस पेज में काम करना है, तो मैं इसी रूट डायरेक्टरी पे जाके, यहाँ पे जाके जाने के बाद मैं सर्विस एचटीएमएल को खोलूंगा तो ये हमारी सर्विस एचटीएमएल वाला पेज खुल जाएगा, ठीक है। और हम हम जो है इसको मैनेज करने के लिए क्या करेंगे, इसी एचटीएमएल सर्विस को यदि हम मान लीजिए ऐसे मतलब खोल खोलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो में, खोल लिए, और, और जो है विजुअल स्टूडियो में खोलने के बाद जो है जाके हम जो है यहाँ पे जैसे ये जो है जहाँ हमारी बॉडी स्टार्ट होती है, बॉडी स्टार्ट के अंदर हम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे लिख दिए हेलो, ठीक है, हेलो जय माता दी, ठीक है, सेव कीजिए। सेव करने के बाद जब आप अपनी वेबसाइट पे आओगे, ठीक है, और सर्विस का क्लिक करोगे, पेज ओपन करोगे, तो यहाँ पे आपको जय माता दी दिखेगा। क्यों जय माता दी लिखे मिलेगा? क्योंकि आप जो है इस, इस मतलब इस सर्विस एचटीएमएल को आप मैनेज कर रहे हैं, ठीक है। और ये सर्विस एचटीएमएल कहाँ रखा गया है? ये सर्विस एचटीएमएल आपकी रूट डायरेक्टरी पर रखा गया है, ठीक है। तो रूट डायरेक्टरी जो हमारी क्या हुई, हमारी रूट डायरेक्टरी ये हुई, मतलब इसके अंदर ये जो PHP वेबसाइट का जो फोल्डर है ये हमारी रूट डायरेक्टरी हुआ यहाँ के हिसाब से, ठीक है। यही चीज आपका सर्वर पे होता है। सर्वर पे भी मैंने अपलोड किया है लाइव सर्वर का डेमो, आप वहां से हमारी प्रीवियस वीडियो देख के आप समझ सकते हो, प्लेलिस्ट में होगा, ठीक है। तो हमारी ये रूट डायरेक्टरी हो गया। तो इसी रूट डायरेक्टरी के अंदर जो है हमें ब्लॉग का फोल्डर बनाना होगा, ठीक है। जैसे कि हमने, आप देखोगे यहाँ पे ये हमारी रूट डायरेक्टरी है। रूट डायरेक्टरी पे जैसे अभी मैंने सर्विस एचटीएमएल को एडिट करके आप लोग को दिखाया, जिस, जिसके थ्रू ये हमारा आ रहा है, ठीक है, ये आ रहा है, ठीक है। तो हम चले जाते हैं फिर से अपने रूट डायरेक्टरी पे जहां पे हमारी वेबसाइट रखी गई है। तो यहाँ पे देखिए हमारी रूट डायरेक्टरी पे हमने वेबसाइट रखी है जो रन कर रहा है, ठीक है जी। तो आप आइए यहाँ पे, ये हमारी रूट डायरेक्टरी पे। रूट डायरेक्टरी पे आप देखोगे तो यहाँ पे एक ब्लॉग नाम का फोल्डर है। यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हो, लेकिन मैंने ब्लॉग इसलिए दे दिया ताकि नेमिंग कन्वेंशन के हिसाब से मैं यहाँ पे ब्लॉग दे दिया। यदि आप यहाँ पे चाहोगे तो कोई भी फोल्डर बना सकते हो, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से है, ठीक है। लेकिन जनरली हम क्या कर रहे हैं कि अपने ब्लॉग को जो है हम PHP website में डिस्प्ले करा रहे हैं, तो हम रूट डायरेक्टरी के अंदर जहां पे हमारी फाइलें होती हैं, जैसे जहां पे हमारी सारी फाइलें रहती हैं, जहां से हम मैनेज करते हैं, जैसे अभी मैंने सर्विस पेज को मैनेज किया, ठीक है, वहां पे हम एक जो है फोल्डर बना लेते हैं।
उस फोल्डर का नाम होता है, कुछ भी दे सकते हैं, तो उस फोल्डर का मैंने दे दिया है ब्लॉग। अब इसी फोल्डर के अंदर आपका वर्डप्रेस रहेगा। ये देखिए, ये जो है वर्डप्रेस की फाइलें हैं, ठीक है, ये जो है वर्डप्रेस की फाइलें हैं, ठीक है, समझ गए आप यहां तक, ठीक है। और मैं इसको समराइज करना चाहता हूं, आपको अपने रूट डायरेक्टरी पे जाना है। रूट डायरेक्टरी पे जहां आपकी फाइलें हैं, उस रूट डायरेक्टरी फाइलों के जहां पे फाइलें रखे हैं वहां पे एक आपको एक और फोल्डर क्रिएट करना है। उस फोल्डर का नाम कुछ भी दे सकते हैं। उस फोल्डर के अंदर आपका जो है वर्डप्रेस का सेटअप रहेगा। ये जो है हमारा ब्लॉग के अंदर वर्डप्रेस का सेटअप है, जिसके थ्रू जो है हमारा ये वर्डप्रेस का ब्लॉग रन कर रहा है, ठीक है। उसके बाद जो है वर्डप्रेस एक फैसिलिटी देता है जिसके थ्रू जो है, जिसके द्वारा जो है आप जो है अपने वर्डप्रेस के ब्लॉग को किसी भी PHP के वेबसाइट में यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं अपने इस वर्डप्रेस के को अपने इस ब्लॉग नाम की जो पेज है यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं, जिसके थ्रू जो है हमारी यहाँ की सारी इस ब्लॉग की पोस्टें यहाँ पे शो हो रही हैं। जैसे मैं इसको मतलब पढ़ूंगा, जैसे यहाँ पे मैं इसको रीड मोर करूंगा तो मैं ऑटोमेटिक इस जो है ब्लॉग वाले पे चलाऊंगा, ठीक है। ये देखिए, जैसे मैं यहाँ पे गया, यहाँ पे मैं व्यू करूंगा तो ये देखिए, ये जो है हमारी हम हमारी वर्डप्रेस की ब्लॉग ब्लॉग है, ठीक है। वर्डप्रेस का ब्लॉग सेटअप किया है, वर्डप्रेस है इस ब्लॉग के अंदर, इस ब्लॉग फोल्डर के अंदर वर्डप्रेस हमारा रखा गया है। और जैसे मैंने इसको क्लिक किया तो यहाँ पे आ गया, वही चीज यहाँ पे है। यदि मैं बैक जाऊं और बैक जाने के बाद जैसे मैं इसको इसको ओपन कर लूं, ये जो हमारा है डमी वाले को, तो अब आप देखेंगे यही पेज खुल गया। अभी ये जो पेज खुला है यही पेज यहाँ पे खुल गया, ठीक है। लेकिन इसके कंटेंट जो है, छोटा सा कंटेंट जो है हम हमारी जो है PHP वेबसाइट में यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं जितना पोस्ट पेज लिखूंगा वो ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। मतलब कहने का मतलब है कोई बंदा है, उसकी दो वेबसाइटें हैं, एक PHP में वेबसाइट है, एक वर्डप्रेस में वेबसाइट है। वो चाहता है कि हम सिर्फ वर्डप्रेस से अपने ब्लॉग को मैनेज करें, तो जैसे ही वो अपना कोई भी ब्लॉग आर्टिकल पब्लिश करता है वो ऑटोमेटिक जो है उसके PHP वेबसाइट में डिस्प्ले होने लगेगा, ठीक है। इससे जो है लोग ऐसा करते हैं क्योंकि ऐसा लोगों का मानना है कि जो है वर्डप्रेस वेबसाइट स्लो होती है और ऐसे जो है एचटीएमएल में या PHP की वेबसाइट फास्ट होती है। वास्तव में सही है, PHP की वेबसाइट जो है वर्डप्रेस से फास्ट होती है। तो आ, क्या ट्रैफिक लाने के लिए जो है आ, लोग ऐसा करते हैं कि भैया हमें तो वर्डप्रेस के ब्लॉग से मतलब है, हम अपना आर्टिकल पब्लिश कर रहे हैं, तो क्यों क्यों ना मैं अपने PHP के साथ लगा रहा हूँ ताकि हमारी वेबसाइट की स्पीड अच्छी रहे और हम हमें वर्डप्रेस का जो काम है उस उस पोर्शन को हम ले लें, जैसे कि यहाँ पे लिया गया है। तो वर्डप्रेस बोलता है कि मैं ऐसी फैसिलिटी आपको दे सकता हूं बशर्ते आपको कुछ जो है कोड रखना होगा, प्री डिफाइंड कोड रखना होगा, जिससे मैं आपकी PHP वेबसाइट में आराम से आपको सारा ब्लॉग की फैसिलिटी दे दूंगा, ठीक है। तो वो कोड क्या है? वो कोड है हमारा जो है ये है, ठीक है। ये आपको उस जहाँ पे आप डिस्प्ले कराना चाहते हो, जहाँ पे आप ब्लॉग डिस्प्ले कराना चाहते हो, उसके ऊपर कहीं भी रख लीजिए, ठीक है। ये जो है हमारा जो है वर्डप्रेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये आपको एज इट इज रख देना है, इसमें कुछ भी नहीं करना है, कोई कोडिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, एज इट इज रख देना है ये, ठीक है। ये मैंने बनाया नहीं है, ये वर्डप्रेस की टीम ने बनाया है, ठीक है, इसमें मेरा कोई रोल नहीं है। ये जित उसके बाद जो है ये इसको रख, इसको रख दीजिए जहां पे डिस्प्ले कराना है। जैसे कि मैं चाहता हूं कि जो है हमारी वर्डप्रेस की ब्लॉग जो है, ठीक है, हमारी जो है वर्ड, वर्डप्रेस की ब्लॉग किस पे शो हो, हमारी वर्डप्रेस की ब्लॉग जो है हमारे मेनू में ब्लॉग नाम के फोल्डर, फोल्डर जैसे मैंने ब्लॉग नाम की जो मेनू बनाई है, ब्लॉग नाम पे मैं जाऊं, जाऊं ब्लॉग मेनू पे, तो वहां पे डिस्प्ले हो। तो मैं इसी ब्लॉग वाले पेज पे इस कोड को रख दूंगा, ठीक है, टॉप में रख दूंगा। उसके बाद जिस डिव के अंदर मेरे को चाहिए वहां पे मैं ये कोड रख दूंगा, ठीक है। अब ये कोड क्या कर रहा है, ये कोड क्या कर रहा है, ग्लोबली जो है वर्डप्रेस की डाटाबेस को मैनेज करने के लिए या वर्डप्रेस की फंक्शनैलिटी जो बैकएंड में यूज हो रही है उसकी फंक्शनैलिटी को यूज करने के लिए वर्डप्रेस जो है प्री डिफाइंड जो है आपको सुपर ग्लोबल देता है। यदि आप ग्लोबल लिख के पोस्ट लिख देते हो तो ये सुपर ग्लोबल हो गया। इस सुपर ग्लोबल का यूज करके आप इजीली जो है वर्डप्रेस के ब्लॉग को के पोस्ट को, वर्डप्रेस के ब्लॉग के पोस्ट को आप अपने वेबसाइट में मैनेज कर रहे हो, ठीक है। तो मैंने एक जो है ग्लोबल डिफाइन कर लिया कि भैया वर्डप्रेस का जो फीचर दिया था वो कर दिया, और मैंने एक एरे बनाया। एरे बनाने के बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया पर पोस्ट पर, पोस्ट पर पेज, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पांच किया है, तो ये पांच ही आर्टिकल वहां पर शो होंगे, पांच के बाद नहीं शो होंगे। यदि मैं यहाँ पे दस लिख दूंगा तो अब जो भी वर्डप्रेस में दस पोस्ट रहेंगी रिसेंट वो यहाँ पर डिस्प्ले होंगी, ठीक है। यदि आपको चाहिए कि आप स्पेसिफिक पोस्ट टाइप का डाटा दिखाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको पोस्ट टाइप का data, post type equal to अपना जो भी एक्स वाई जेड जो है पोस्ट टाइप उसको लिख दीजिए, ठीक है। तो ऑटोमेटिक उस पोस्ट टाइप का डाटा आपके इस स्पेसिफिक एरिया में डिस्प्ले करा देगा, ठीक है। तो अभी मैं, मैं चाहता हूं कि मेरा जो भी है ब्लॉग है वो सारा ब्लॉग ही ब्लॉग को दिखाए, तो हमें जो है पोस्ट टाइप लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि वर्डप्रेस खुद ही समझदार है। ब्लॉग तो उसकी फंक्शनैलिटी है, कस्टम पोस्ट टाइप तो आपकी फंक्शनैलिटी है। जब कस्टम पोस्ट टाइप आपकी फंक्शनैलिटी है तो आप उसको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। जैसे आप कस्टम पोस्ट टाइप डिफाइन करते होंगे, मैं बताया हूँ स्पेसिफिक, आप हमारी टेस्टिमोनियल का देख लीजिए कस्टम कैसे पोस्ट टाइप को फ्रंट एंड पे शो करते हैं, वो, वो आप देख, देख लीजिए वीडियो, वहां से आइडिया आ जाएगा। वही कोड यहाँ पे रख दीजिए, बस आपको इसकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। ये करता क्या है, ये, ये बता रहा है। और हाँ, वन मोर थिंग, ये जो ब्लॉग नाम का फोल्डर है ये भी आपको लिखना होगा कि ये जो ब्लॉग है ना ये लिखना होगा। यदि आपने यहाँ पे नाम चेंज कर दिया, सपोज मान लीजिए आपने यहाँ पे रख दिया अमित, अमित नाम के फोल्डर के अंदर वर्डप्रेस आपने सेटअप किया है, तो आप यहां पे अमित लिखोगे, यहाँ पे ये फोल्डर का नाम आएगा, ठीक है। तो मैंने ब्लॉग के अंदर जो है वर्डप्रेस सेटअप किया है, तो मैं यहाँ पे ब्लॉग लिख रहा हूँ। ये जो है ब्लॉग फोल्डर का नाम है और ये जो है W P, W P hyphen blog hyphen underscore dot P H P, ये वर्डप्रेस की इस फाइल का नाम है। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, इसको भी ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये वो है, ये अपना वर्डप्रेस सिक्योरिटी पर प्रोवाइड कर रहा है ताकि भैया जो बंदे रहेंगे, मतलब ये सिर्फ इसी एक टेम्पलेट फोल्डर को यूज करने की फैसिलिटी वर्डप्रेस दे रहा है, ताकि कोई भी तरह से कोई भी सिक्योरिटी इशू ना हो। इस W P blog head header में कुछ भी नहीं है, ये वर्डप्रेस ने अपना जो है अपनी फाइलें रखा रखा गया है और वो फाइलों को जो है सिक्योर करके रखा गया है और यहाँ पे आपको जस्टिफाई भी किया गया है, load the load the theme template, तो जिसके थ्रू ये जो है आपकी टेम्पलेट जो है ये वाली, मतलब ये वाली जो टेम्पलेट है आपकी, इस हिसाब से ये आपकी टेम्पलेट हो गई ब्लॉग। क्यों ब्लॉग टेम्पलेट हो गई? क्योंकि ये जो है आप दिखा रहे हैं ब्लॉग पेज पे, ठीक है, ये ब्लॉग पेज पे दिखा रहे हैं, तो ये हमारी ब्लॉग जो है टेम्पलेट हो गई इस कोडिंग के हिसाब से, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको ये चुपचाप जाके रख देना है जिस पेज पे आप चाहते हो कि जिस PHP के पेज पे आप चाहते हो कि आपकी जो है वर्डप्रेस की ब्लॉग डिस्प्ले हो, ठीक है, ओके, समझ गए होंगे। उसके बाद ये आपकी कोड है, ठीक है, वर्डप्रेस अपना बना के देता है, उसको रख लीजिए। कस्टम पोस्ट टाइप यहाँ पे कस्टम पोस्ट टाइप पास कर पास कर दीजिएगा, ठीक है। और ये जो हमने यहाँ पे ब्लॉग डिस्प्ले करना, तो हमने कस्टम पोस्ट टाइप नहीं, हमने डायरेक्ट कर दिया कि पर पोस्ट 10 पेज दिखाए, और इस जो आर्गुमेंट को हमने जो है माई ब्लॉग नाम का एक जो है वेरिएबल बना के गेट पोस्ट में पास कर दिया। ये गेट पोस्ट जो है क्या करता है कि जो भी वर्डप्रेस का पोस्ट है उसको गेट करता है, और ये आर्गुमेंट समझ गया कि भैया हमें जो है 10 दिखाना है, तो ये 10 जो है उस पोस्ट को दिखाएगा, और उस पोस्ट को जो भी दिखाएगा उसको अपने एक वेरिएबल ले लिया, उस वेरिएबल में जो है आपने लूप चला दिया, ठीक है। आप यहां पे करली ब्रैकेट ऐसे यूज करोगे, ठीक है, ऐसे यूज करोगे करली ब्रैकेट, तो आपको यहां पे एंड नहीं करना पड़ेगा, एंड फॉर ईच नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। आपको ये यहां पे ऐसे क्लोज करना पड़ेगा, ये ये चीजें यहां पे ऐसे क्लोज करना पड़ेगा, ये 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 हटाकर, ठीक है, ये ये हटा के ऐसे ऐसे कोड करना पड़ेगा। लेकिन आप जो है मतलब ये कॉलन ऐसे दे देते हो, ठीक है, ऐसे ऐसे यदि कॉलन कॉलन दे देते हो, जैसे कि मैं अभी अपने कोड कोड में दिया रहूंगा, ऐसे आप कॉलन दे देते हो, तो इसका मतलब है कि आपको फिर इस कॉलन को दे दिए तो आपको वो करली ब्रैकेट को क्लोज करने की जरूरत नहीं है, बस आपका जहां कोड खत्म होगा वहां पे आपको एंड फॉर ईच कर लेना, जैसे आपकी सुविधा हो वैसे कर लीजिए, ठीक है, वो आपके ऊपर है, ठीक है, ओके जी।
तो आते हैं अपने जो है ब्लॉग PHP पेज पे। तो ये जो है हमारी ब्लॉग PHP पेज है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये जो है हमारा जो है ब्लॉग जो है हमें हमारा ब्लॉग की फैसिलिटी जो है हमारे जो है ब्लॉग डॉट PHP page पे दिखाई दे। तो ये जो है हम अपना ब्लॉग डॉट PHP पेज यहाँ से ओपन कर लिए हैं। ये PHP पेज इसलिए होना चाहिए क्योंकि PHP में आप PHP में ही आप जो है वर्डप्रेस के पोस्ट को दिखाना है, एचटीएमएल में PHP नहीं चलती है, तो इसलिए एक्सटेंशन आपको चेंज करना पड़ेगा। यहीं पे डॉट एचटीएमएल रखोगे तो ये कोड काम नहीं करेगा, PHP रहेगा तभी ये वर्डप्रेस का काम करेगा, ठीक है। अब क्यों काम करेगा आपको पता है कि वर्डप्रेस जो PHP बना है और PHP को कंसीडर करता है, तो PHP की वेबसाइट में आपको मतलब ये रखना होगा, मतलब एचटीएमएल एक्सटेंशन चेंज करना होगा, और कुछ नहीं है, बाकी कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहे एचटीएमएल से लिख के चलाओ, ठीक है, चाहे PHP से लिख के लिख के चलाओ, वही वही चीज मतलब पेज चलेगा। जैसे अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, जस्ट जैसे कि अभी मैंने सर्विसेज सर्विस पेज को ओपन किया, ठीक है, ठीक है, और मैं इस सर्विस पेज को यहाँ पे जो हमारी रूट डायरेक्टरी में सर्विस पेज कहाँ है जी, ये रही हमारी सर्विस पेज, इसके ऐसे किया मैं, करने के बाद प्रॉपर्टी में गया और यहाँ पे जो है मैं इसका एक्सटेंशन चेंज कर दे रहा हूँ, ठीक है, एक्सटेंशन चेंज कर दिया, तब भी ये देखिए हम, हम हमारा रन करेगा। ये जो है हमारी एचटीएमएल जो है यहाँ पे एक्सटेंशन हटा दीजिए, डॉट PHP करेंगे तो भी ये चलेगा, चलने लगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन इससे एक्सटेंशन लगाने से ये फैसिलिटी आपको मिल गई कि आप इसके अंदर आप इजीली जो है ब्लॉग पोस्ट वर्डप्रेस का सेटअप कर सकते हो। एचटीएमएल रहेगा तो सेटअप नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो इसी तरह जो है हमने क्या किया कि हमने एक ब्लॉग बनाया, एचटीएमएल में पहले था, उसकी एक्सटेंशन चेंज कर दिया, ये हमारी जो है ब्लॉग आ रही है, ये देखिए ये, ये जो है हमारी ब्लॉग आ रही है, ठीक है। तो हम मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ब्लॉग, यहाँ पे लिख दिया ब्लॉग, ये हमारी ब्लॉग चल रही है, ठीक है। अब इसी के अंदर जो है ये सब सारा चीज चल रहा है। मैं क्या किया कि ये जो अपना वर्डप्रेस ने जो कोड दिया था वो हमने यहाँ पे रख दिया, ये देखिए मैंने बॉडी के नीचे रख दिया, ठीक है। अब इतना मेरा रख दिया, मैंने बता दिया कि हमारा ब्लॉग नाम का जो फोल्डर है जिसके अंदर हमारा वर्डप्रेस इंस्टॉल है भैया, वहां से देख के अपना काम करो, ठीक है। इसका रोल यहाँ खत्म हो गया। उसके बाद मैं जिस सेक्शन में चाहता हूँ, मैंने मैं चाहता हूँ कि हमारी जो है ब्लॉग पोस्ट की जो है ये सर्विस की जो हेडर है इसके नीचे दिखाई दे, ठीक है। तो मैं, मैं क्या, मैं क्या किया कि ये जो हमारा कोड है, ठीक है, ये कोड को मैं अपने उस डिव के अंदर रख दिया। तो मैं गया, मैंने कहा भैया यहाँ पे है, तो ये यहाँ पे आप देखेंगे तो ये हमारा जो है सर्विस है, मतलब ये जो एचटीएमएल वगैरह आ रही है हमारी सर्विस है, ब्लॉग है, ये देखिए सर्विस है, ब्लॉग मतलब ये है सर्विस है, ये ब्लॉग है यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे ये दिख रहा है, तो मैंने इसके नीचे जो है क्या किया, अपना लिख दिया here show blog WordPress blog, ठीक है, यहीं पे मैं लिखा हूं। अब देखिए यहाँ पे मैं लिख दिया वन, सेव करूंगा, ठीक है। तो अब आइए यहाँ पे देखिए ये चेंज हो जाएगा, ठीक है, चेंज हो गया, हो गया ना, वन कर दिया तो हो गया। तो मैं कह रहा हूं कि मेरा हेडर जो ये मतलब हेडर से नीचे इस इमेज के नीचे जो है वर्डप्रेस का ब्लॉग शो हो, तो यहीं पे जो है मैं अपना ये जो है वर्डप्रेस का कोड लिख दिया, ठीक है। तो रिसेंट नाम का मैंने दे दिया। इसके डिव के अंदर जो ये हमारी डिव बनी हुई थी, ये देखिए हमारी डिव बनी हुई है, ठीक है। इस डिव के अंदर मतलब ये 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 स्पेसिफिक डिव है हमारी, ठीक है। ये इसके नीचे एक जो है हमारी डिव है, तो मैं चाहता हूं कि यहाँ पे हमारा ब्लॉग पोस्ट दिखे, तो मैं इसके डिव के नीचे ये जो है जी गैप फोर रोड और उसके बाद ये कंटेनर, कंटेनर के अंदर जाके मैंने अपने हिसाब से जो क्या किया कि इससे जो है ये देखिए जी फोर आ गया। ये कंटेनर के अंदर मैंने ये जो है वर्डप्रेस की प्री डिफाइंड जो फंक्शनलिटी है, प्री डिफाइंड जो कोड है उसको मैंने रख दिया। तो मैंने ग्लोबल पोस्ट कर दिया, वही जो मैंने बताया, ठीक है। उसके बाद मैंने टाइटल डिस्प्ले कराना, टाइटल मैंने यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया, द परमालिंक सेट कर दिया कि जैसे कोई बंदा क्लिक करता है टाइटल पे तो वो इस ब्लॉग पोस्ट के आर्टिकल पर चला जाएगा, जैसे कि अभी ये जा रहा है, जैसे कि हमारी ये पोस्ट है। यदि मैं इस पे क्लिक कर दूं, मैं न्यू टैब में ओपन करता हूं, तो मैं ये इस ब्लॉग पोस्ट पे चला गया, इस आर्टिकल को मैं पढ़ रहा हूं इजिली, ठीक है। यहाँ से मैं जाके अपना कमेंटमेंट कर दिया, ठीक है। तो ये ये कैसे हुआ? ये इसलिए हुआ कि ये द टाइटल जो टाइटल गेट कर रहा है, ये द कंटेंट कंटेंट गेट कर रहा है, ठीक है, ठीक है। कंटेंट क्या होता है पता है? कंटेंट उसके अंदर का मटेरियल, जैसे कंटेंट हो गया। टाइटल क्या होता है? टाइटल जो है हमारी हमारी जो है ब्लॉग का टाइटल होता है, नाम होता है। मतलब टाइटल जो हो गया हमारी ब्लॉग का नाम हो गया, और उसके अंदर जो मटेरियल है, कंटेंट है, जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं कि जैसे मैं कोई आर्टिकल लिख, लिखना चाहता हूं, जैसे मैं लिख रहा हूं कि वर्डप्रेस इज वेरी पॉपुलर, ठीक है, ये हमारे टाइटल हो गया। अब वर्डप्रेस क्यों पॉपुलर है उसके बारे में जो भी डाटा है, डिस्क्रिप्शन, वो हमारी कंटेंट हो गया। तो कंटेंट पे भी यदि मैं क्लिक करूंगा, यदि मैं परमालिंक हटा दूंगा तो उस पेज पे नहीं जा पाएगा, ठीक है, उस आर्टिकल पे नहीं चला पाएगा, वो थोड़ा सा आर्टिकल हमें हमें दिखेगा, ठीक है। यदि मैं डिटेल आर्टिकल चाहना चाहता हूं, पढ़ना चाहता हूं, तो मैं इसे क्लिक करूंगा कंटेंट पे, तो मैं उस उस ब्लॉग वाले पोस्ट पे जहां मैंने सेटअप किया है, ब्लॉग पोस्ट पे चला जाऊंगा, ब्लॉग पेज पे वर्डप्रेस के, वहां जाकर मैं रीड कर लूंगा, ठीक है। अब देखिए, अब मैं चाहता हूं कि ये जो हमारी हमारी जो वर्ड PHP की जो वेबसाइट है, ठीक है, PHP की जो वेबसाइट है हमारी, मतलब वहां पे हमारी इमेज भी दिखे, तो इमेज भी दिखाने के लिए वर्डप्रेस देता है द द पोस्ट थंबनेल, ठीक है। वो पोस्ट द पोस्ट थंबनेल का हमने यूज कर लिया, जिसकी वजह से हमारी जो है फीचर्स इमेज भी आने लगी। जहां पे फीचर्स इमेज यूज होगी वहां फीचर इमेज आएगी, जहां पे यूज नहीं होगी वहां पे इमेज नहीं आएगी। यदि आप चाहते हो कि इमेज ना आए तो आपको क्या करना होगा कि आपको जो है इसको कमेंट कर देना पड़ेगा। जब आप इसको कमेंट कर देंगे, कमेंट करने के बाद अपने PHP website को रिलोड करोगे तो इम, इमेज नहीं आएगी। ये गलती हो गई, मैंने इको सॉरी इसको मैंने प्रॉपर वे से नहीं, यहाँ पे ऐसे कमेंट करेंगे, ठीक है। तो सिंटेक्स एरर था। अब देखिए अब क्या होगा कि आपका जो है इम, इमेज नहीं आएगा, सिर्फ आपके टाइटल आएंगे, कंटेंट आएंगे, इमेज नहीं आया। लेकिन आप चाहते हो कि इमेज हमें डिस्प्ले हो, तो आपने वर्डप्रेस की जो फंक्शनलिटी देता है the the get post thumbnail, उसका यूज कर दिया। ये पोस्ट आईडी क्या किया, ये पोस्ट आईडी ऑटोमेटिक जो है इसमें से जो हमारी ग्लोबल पोस्ट हमने यूज किया है उसी के हिसाब से वो आईडी ले लेगा, उसी के हिसाब से जो है आपकी जो भी जो भी आप फीचर इमेज ऐड किए रहोगे उसको डिस्प्ले करा देगा। अब द गेट टाइम जोन मतलब अपना डेट भी, भी दिखाना है ना भैया हमें कि कौन से डेट में पब्लिश हुआ है, जरूरी है डेट दिखाना, तो उसके लिए मैंने क्या है the get get underscore the date WordPress function का यूज किया, उसको एक वेरिएबल में लिया, उसके बाद मैंने यहाँ पे इको करा दिया, जिसके थ्रू जो है हमारी डेट भी पता चल रही है। यहाँ पे आप देखोगे तो हमारी डेट भी आ रही है कि भैया इस डेट को ये चीज वो हुआ है। अब रिलोड करोगे आप तो वो फीचर इमेज आने लगेगा क्योंकि आपने फीचर इमेज इनेबल कर दिया, ठीक है। तो क्या करते हैं, एक जो है हम जो है एक पोस्ट क्रिएट कर लेते हैं। जैसे मैं पोस्ट अभी क्रिएट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये बस इतना ही सेटअप करना होता है, बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं होता है। लेकिन लोग इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछते हैं, रिसेंटली मैं इंटरव्यू दिया हूँ, ज्वाइन भी किया हूँ, तो मेरे को पता है लोग घबरा जाते हैं कैसे सेटअप करना। अरे बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, जो आपको वर्डप्रेस इतना इतना प्यारा है, वर्डप्रेस सारी फैसिलिटी आपको दे रहा है, उसके आप डॉक्यूमेंटेशन को पढ़िए, उसको सेटअप कर लीजिए। यदि आपके पास डॉक्यूमेंटेशन पढ़ने का टाइम नहीं है तो वेबसाइट मेकर की जो कोड है, वीडियो में जो बताया गया उसको फॉलोअप कर लीजिए, इसको राइट डाउन कर लीजिए, ठीक है। नहीं तो आपको इसका कोड जो है आपको आ, वेब, मेरी ऑफिशियल website websitemakerking dot com पे मिल जाएगी, वहां से कॉपी पेस्ट करके अपना काम कर लीजिए, मर्जी आपके ऊपर। यदि आप टाइम बचाना चाहते हो तो आ जाओ, जो मैं आपको बता रहा हूं उसको सेटअप कर लो वैसे ही, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक पोस्ट क्रिएट कर देता हूँ, मैं लिख देता हूँ this is YouTube YouTube video, ठीक है। यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे मैं लिख दिया, यहाँ पैराग्राफ ले लेता हूँ, ठीक है। पैराग्राफ मैं ले लिया, ले लिया this is this is logic how to export WordPress post on PHP website, ठीक है। अब यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे जाने के बाद जो है मैं फीचर इमेज ले लेता हूँ कोई भी, जैसे कि मैं गया कोई भी फीचर इमेज क्या लूँ, देखते हैं डाउनलोड में कोई इमेज है, डाउनलोड डाउनलोड के अंदर जो है मैं यही ले लेता हूँ, ठीक है जी।
पब्लिश कर दिया। अब जब मैं ये पब्लिश किया तो ये तो जो है हमारी वर्डप्रेस की पोस्ट में तो आई गई, ठीक है, हमारी तो पोस्ट में आई गई ये, ठीक है, ये हमारी पोस्ट में आ गई जो मैंने अभी आर्टिकल लिखा, ठीक है, ये देखिए हमारी वर्डप्रेस के पोस्ट में आ गई। वर्डप्रेस पोस्ट में आने के साथ साथ क्या है कि ये जो है हमारी जो है PHP website में भी आ, आ गई होगी, ठीक है। तो हमारी जो है PHP website है उसको आप जो है अपना ओपन कीजिए जहाँ पे आपने सेटअप किया है ब्लॉग नाम पे, तो आप इसको ब्लॉग को भी हटा दीजिए। यहाँ पे जो है रूट डायरेक्टिव हमारी PHP website सेटअप है। मैं यहाँ पे गया ब्लॉग पे, जैसे मैं ब्लॉग पे गया तो आप देखोगे कि हमारा जो है वन आर्टिकल जो मैंने अभी पब्लिश किया वो भी आ गया, ठीक है। दिस इज यूट्यूब वीडियो, ठीक है, this is a logic how to export WordPress post on PHP website. और देखिए डेट भी आ गया, संडे का डेट है, संडे का डेट भी पब्लिश हो गया, ठीक है। तो कितना आसान है आप जो है वर्डप्रेस की वेबसाइट को मैनेज करना, ठीक है। तो यदि मैं समअप करना चाहूंगा तो आप जो है इस कोड का यूज करके, ठीक है, आप इस कोड का यूज करके वर्डप्रेस की वेबसाइट को PHP के वेबसाइट में इजीली एक्सपोर्ट कर सकते हो, इजीली PHP के वेबसाइट में अपने वर्डप्रेस के ब्लॉग को मैनेज कर सकते हो, डिस्प्ले करा सकते हो, जैसे कि मैं इस वीडियो में यही आपको दिखाया है। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। और मैं यही कहूंगा कि अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह यूनिक और इजी भाषा में आप लोग को मैं सर्विस दे सकूं और आप लोग लर्निंग कर सको और सीख सको, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों फिर किसी यूनिक वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, जय माता दी, have a great day, bye.